साथ कुमार अभिषेक, लखनऊ, आज तक।
एक बार फिर से आपको लिए चलेंगे लोकसभा की कार्रवाई, जिसमें रेप पीड़िता के लिए इंसाफ अलग अलग पार्टियों के नेता मांग रहे हैं।
इसलिए इन आयोग के अतिरिक्त एक केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण सी सी पी ए की स्थापना का प्रस्ताव किया गया है। अध्यक्ष महाराज, सरलीकृत विवाद निपटने प्रक्रिया, मध्यस्थता का प्रावधान, उत्पादकों की लायबिलिटी, उत्पादकों के भ्रामक विज्ञापन और श्रम के लिए दंड की व्यवस्था, उपभोक्ता आयोग की जांच सरल बनाने तथा अधिनियम की प्रक्रिया को सरल बनाना।
unnao रेप पीड़िता की चाची और मौसी का अब तक अंतिम संस्कार नहीं किया गया है।
परिवार का यह कहना है कि जब तक चाचा को परोल नहीं मिलेगी तब तक शव नहीं उठाएंगे।
ये मर जाए इसकी वाइफ तो सब लोग अंदर चले जाए, माता पीड़ित तो चली जाए, पीड़िता की माँ चली जाए अंदर।
तो आपको लगता है कि विधायक जी ने करवाया है?
हाँ, विधायक ने करवाया।
तो आप क्या चाहते
ये अंदर है, इनके लोग मनई तो नहीं अंदर है सर।
फोन भी है
इनके इनके पास अंदर फोन भी है,
इनके पास फोन भी है।
ये बैठे बैठे सारा काम वहीं से कर रहे हैं।
आप क्या चाहते हैं? क्या चाहते हैं आप?
इनके आदमी जो है ना, ऐसे पर रोज unnao जाती थी तो कुछ नहीं होता था, और जब ना तो इसीलिए इनके आदमी जो नहीं है पीछे लग जाते हैं गवाह खत्म करने के लिए। इन्होंने ऐसा किया है। हमें तो लगता है एक्सीडेंट करवाया गया है, क्योंकि हर जगह उनके आदमी बिछ जाते हैं।
आप बताइए, आपकी डॉक्टर से बात हुई, क्या बताया उन्होंने?
सर किसके बारे में?
कैसी कंडीशन है लड़की की?
सर तो हालत खराब है, लेकिन की तो मौत हो चुकी है।
परिवार वालों ने कहा है कि शायद जो उसका जब तक को बाहर नहीं लाया जाएगा तब तक अंतिम संस्कार नहीं करेंगे।
नहीं सर, जब तक उनको बाहर नहीं लाया जाएगा जब तक हम यहाँ से लाश नहीं उठाएंगे।
तो सरकार ने परोल नहीं दिया क्या? परोल नहीं मिली
सर? अभी मुझे कोई पता नहीं है क्या होगा क्या नहीं कर रहे हैं।
क्या अब पुलिस यहाँ पर सहयोग नहीं कर रही? क्या एडमिनिस्ट्रेशन सहयोग नहीं कर रहा है?
सर अभी यहाँ मुझे जानकारी नहीं हुआ है कि यहाँ पे क्या हो रहा है। अभी मैं वहाँ थी गेट हाउस में अभी लाया गया है मुझे यहाँ।
जो आपकी जब रात में आखिरी बात हुई तो क्या तबीयत में कुछ सुधार हुआ था या अभी उनकी भी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है?
अभी भी हालत उसकी नाजुक है सर।
वहीं unnao हादसे पर संसद परिसर में भी प्रदर्शन किया गया।
विपक्ष ने गांधी प्रतिमा के सामने पीड़िता के लिए इंसाफ की मांग की।
उत्तर प्रदेश में unnao की घटना को लेकर यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से तमाम विपक्ष के जो सांसद हैं वो यहां पर जुटे हैं, जिसमें टी एम सी है, समाजवादी पार्टी है और इसके अलावा अगर हम दूसरी पार्टियों की बात करें तो तमाम जो है पार्टियां यहां पर शामिल हैं और कहीं ना कहीं इसको लेकर ये आवाज़ उठाई जा रही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अमेठी में हाल ही में जिस तरीके से एक शख्स को पीट पीट कर मार मार दिया गया था, उसको लेकर भी यहाँ पर बात की जा रही है। और जो हाथ में जिस तरीके के प्लेकार्ड लिए हुए हैं उसमें कहीं ना कहीं तमाम चीज़ें लिखी हुई हैं, जैसे हम देख सकते हैं our ex soldiers deserve this, beaten to death. यहाँ पर बात की जा रही है अमेठी की। और इसके अलावा अगर हम unnao की बात करते हैं तो भारत शर्मिंदा है unnao. तो इस तरीके के जो नारे हैं उनको लिखा है। और दूसरी सबसे बड़ी बात है, unnao की अगर हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं पूरे देश में इसको लेकर रोष है। जिस तरीके की घटना हुई, जिस तरीके से पूरे के पूरे मामले को पोज किया गया, जिस तरीके से दिखाने की कोशिश की गई, वो कहीं ना कहीं एक हम कह सकते हैं बड़ी चीज़ है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि उत्तर प्रदेश में जिस तरीके की स्थिति चल रही है और जिस तरीके से वहाँ पर जो घटनाएं हुई हैं उसको लेकर भी यहाँ पर कहा जा रहा है जंगल राज कहा जा रहा है। और उसमें हम कह सकते हैं तमाम दल शामिल हैं और इसके खिलाफ जो है गांधी मूर्ति के सामने इस समय ये प्रदर्शन किया जा रहा है। इसमें तमाम महिला सांसद भी शामिल हैं और पुरुष सांसद शामिल हैं। तो कहीं ना कहीं विपक्ष एक पूरी एकजुटता दिखा रहा है और ये बताने की कोशिश कर रहा है कि इस तरीके का जो जंगल राज है उसको कहीं ना कहीं रोकने की कोशिश की जा रही है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं और हम उनसे बात कर सकते हैं। बर्क साहब, क्या आपको लगता है कि यूपी में जो हो रहा है वो उसके लिए कौन जिम्मेदार है?
बीजेपी जिम्मेदार है।
कैसे?
ये हो ये उनकी जब उनकी हुकूमत है और ये सब कुछ हो रहा तो कौन जिम्मेदार, who is responsible?
तो यहाँ पर निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि जिसका राज है कहीं ना कहीं जिम्मेदारी उसकी बनती है, क्योंकि कानून व्यवस्था का जब मामला आता है तो उसमें हम कह सकते हैं उत्तर प्रदेश में जो हाल ही में घटनाएं हुई हैं कहीं ना कहीं शर्मिंदा करने वाली हैं। कैमरामैन विनोद कुमार के साथ सिद्धार्थ, दिल्ली, आज तक।
वक्त एक ब्रेक का हो चला है, फौरन होंगे हाजिर, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए एक और एक ग्यारह।